कोई परक नहीं पड़ता कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, परक तो इससे पड़ता है कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं। ना तो इतने कड़वे बनो की कोई तूग दे, ना तो इतने मीटे बनो की कोई निगल जाए। बात संसकार और आदत की होती है बन्ना जो सुन सकता है बो सुना भी सकता है यह सच है जब इनसान की ज़रुरत पूरी हो जाती है तो उसका बात करने का तरीका भी बदल जाता है किसी को देने के लिए सबसे अच्चा तौपा ये है कि उसकी बावनाव को समझना और सम्मान देना है उमील जिन्दा रखिए आज असने वाले कल तालियां भी बजाएंगे कभी भी किसी का दिल न दुखाएं क्योंकि ऐसा ही एक दिल आपके पास भी है जीने का बस एक अंदाज रखो जो तुम्हें ना समझे उसे नजर अंदाज रखो जो इनसान रोते रोते गुसे में सब कुछ बोल देता है बैस अच्चा होता है क्योंकि गुसा और रोना इनसान को सच बोलने के लिए मजबूर कर देते हैं सीसा और रिस्ता दोनों नाजुक होते हैं पर दोनों में अंतर यह है कि सीसा गलती से तूट जाता है और रिस्ता गलत पहमी से इनतिजार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना की कोसिस करने वाले छोड़ देते हैं हम किसी सक्स से तब लड़ते हैं जब हमें उससे प्यार की उम्मीद होती है जिस दिन बेउमीद खतम हो जाती है लड़ना भी खतम हो जाता है जब जब आपके खास लोग दूर होने लगे तो समझ लीजिए उनकी ज़ूरत पूरी हो चुकी है अक्सर जूटे इंसान की बातें मीटी होती हैं और सचे इंसान की बातें कड़वी होती हैं किसी की इतनी परवा मत करो कि वो ला परवा हो जाए किसी गर में एक साथ रहना परिवार नहीं कहलाता वलकि एक दूसरे को समझना और एक दूसरे की फरवा करना परिवार कहलाता है किसी से ज़्यादा उमीद मत करना क्योंकि जितना ज़्यादा लगाव होता है उतना ही गाव होता है कुछ ऐसा करो कि आपके माता पता अपनी प्रात नामें हमेशा कहें पिर गुवा में अगले जनम में हैसी ही संतान देना बगवान से जब भी मांगो तो बगवान को ही मांगो क्योंकि जब बगवान तुमारे होंगे तो सब तुमारा होगा जिस दिन आपने ये फर्वा करना छोड़ दिया कि लोग आपके बारे में क्या सोचती हैं समझो उस दिन आपने जिन्दगी का आनंद लेना सुरू कर दिया जीवन में आदे दुख तो गलत लोगों से उमीद रखने पर होते हैं उमीद केवल खुद से करें अंदेरे में तो अपनी परचाईवी साथ चोड़ देती है इनसान के सरीर का सबसे कूपसूरत इस्सा दिल होता है और अगर बैह ही साप ना हो तो चमकता चहरा किसी खाम का नहीं होता बात बहुत चोटी सी है पर सच है कि रिष्टे सबसे रखो पर उमीद किसी से नहीं अच्चा इनसान मतलब भी नहीं होता बस वह दूर हो जाता है उन लोगों से जिने उसकी कदर नहीं होती